भारत एक शक्तिशाली देश बन चुका है। भारत एक डिजिटल भारत बनने वाला है। भारत दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहा है, या फिर हम यह भी कह सकते हैं कि भारत इक्कीसवीं सदी का भारत बन चुका है। भारत के पास एक से बढ़कर एक हथियार हैं जो पूरी तरीके से भारत को इक्कीसवीं सदी का भारत बनाता है। ऐसा ही एक हथियार भारत के पास है जो America और चीन से भी ज्यादा शक्तिशाली है, जिसका नाम है सुखोई थर्टी एम के आई। दोस्तों, आप सभी इसके बारे में जानते होंगे, लेकिन आज हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। यह भारत का सबसे भरोसेमंद फाइटर जेट है। इसे आप भारत का ऑलराउंडर खिलाड़ी भी कह सकते हैं। भारतीय वायुसेना के बेड़े का लगभग एक तिहाई हिस्सा सुखोई थर्टी एम के आई से भरा हुआ है। रूस में निर्मित सुखोई थर्टी एम के आई को दुनिया का सबसे बेस्ट फाइटर जेट माना जाता है। इसकी लंबाई इक्कीस दशमलव नौ मीटर है, वहीं चौड़ाई चौदह दशमलव सात मीटर है। बिना हथियार के इसका वजन अट्ठारह हजार किलो चार सौ ग्राम है। वहीं हथियार के इसका वजन छब्बीस हजार किलोग्राम से अधिक हो सकता है। इसकी स्पीड छब्बीस सौ किलोमीटर प्रति घंटा है और ये तीन हजार किलोमीटर अंदर तक घुसकर दुश्मनों को खात्मा करके वापस आसानी से आ सकता है। दो इंजन वाला यह फाइटर प्लेन किसी भी मौसम में किसी भी समय आसानी से उड़ान भरकर दुश्मनों को हवा से हवा में, हवा से जमीन में नस्त नाबूद कर सकता है। America के फाइटर प्लेन एफ सिक्सटीन से हमारा fighter plane Sukhoi thirty M K I कई मायनों में एडवांस है। इसका मतलब यह हुआ कि America के फाइटर प्लेन को जवाब देने के लिए हमारे पास पहले ही से फाइटर प्लेन मौजूद है। सुखोई थर्टी एम के आई को बनाने के लिए भारत और रूस के बीच सन दो हज़ार चार में सहमति बनी थी, जबकि America द्वारा एफ सिक्सटीन को उन्नीस सौ चौहत्तर में बना लिया गया था। आपको बता दें कि दो हज़ार पंद्रह में भारत ने रूस के मदद से सुखोई थर्टी एम के आई को शामिल करके अपनी शक्ति बढ़ा लिया था। अगर हम तुलना करें एफ सिक्सटीन से तो हमारा सुखोई विमान America के विमान से कई गुना आगे है। हथियार ले जाने से लेकर हमला करने तक हमारा सुखोई विमान एफ सिक्सटीन से कहीं आगे है। अगर हम बात करें वर्तमान समय की तो भारत के पास दो सौ से अधिक सुखोई थर्टी एम के आई विमान मौजूद है। आपको बता दें कि स्वदेशी प्रणाली से बना सुखोई उच्च क्षमता और लंबी रेंज वाला प्लेन है। इस फाइटर प्लेन में कुछ ऐसी एडवांस तकनीक है जो दुनिया के किसी भी फाइटर प्लेन में मौजूद नहीं है। इसमें डबल इंजन लगा हुआ है जो छब्बीस सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ने में मदद करता है और एयर रिफ्यूलिंग सिस्टम के मदद से उड़ान के समय हवा में ही फ्यूल भरा जा सकता है। इस फाइटर प्लेन में अलग अलग बम और मिसाइल ले जाने के लिए बारह स्थान हैं। इसके अलावा इसमें एक थर्टी एम एम की तोप भी लगी हुई है। इसके अलावा इसमें long range radio navigation system लगा हुआ है।
और इसमें ऑटोमेटिक फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम लगा है। ऑटोमेटिक सिस्टम को नेविगेशन सिस्टम से जानकारी मिलते ही यह फ्लाइट अपने रूट से जुड़ी हुई प्रॉब्लम को खुद ही सॉल्व कर लेता है, जिसमें अपने टारगेट को बर्बाद करने, रिटर्न आने और लैंडिंग करना तक शामिल है। इसके अलावा इसमें सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम लगा हुआ है, जिसके वजह से यह दिन हो या रात, चाहे किसी भी तरीका का मौसम हो, यह आसानी से उड़ान भर सकता है। यह फाइटर प्लेन युद्ध के दौरान सैकड़ों किलोमीटर दुश्मन के घर में घुसकर उसको तबाह कर कर बहुत ही आसानी से वापस लौट सकता है। यही वजह है कि भारत जब जब अपने सीमा पर सुखोई थर्टी एम के आई को तैनात करता है, तब तब भारत के दुश्मन चिल्लाने लगते हैं। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही नॉलेज वाली वीडियो लाते रहता हूँ। अगर आपको कुछ कहना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कहिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।
SUBSCRIBE कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।